Hi everyone, my name is Kajal Kumawat and we are here again with some new websites. तो आज के वीडियो में हम एक ऐसी वेबसाइट के बारे में जानेंगे जहाँ पर आप अपनी इंग्लिश की ड्राफ्टिंग कर सकते हैं लाइक अ pro. मतलब कुछ भी अगर आपको इंग्लिश में कुछ सेंटेंसेस लिखने हैं, कुछ एप्लीकेशन लिखनी है या फिर कुछ ऐसे लिखना है तो आप अपनी लैंग्वेज में पहले उसको लिख लीजिए रफली, और फिर अगर आप इस जो वेबसाइट मैं आपको बताने वाली हूँ उस वेबसाइट के अंदर अगर आप उसको कॉपी एंड पेस्ट करेंगे और उसको रीफ्रेज करेंगे तो ये आपको आपकी सारी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स है उसे रिमूव कर देगा। और उसके अलावा आपका जो आपने बहुत ही नॉर्मल वर्ड्स के साथ अपना ड्राफ्टिंग किया होगा, ये बहुत ही फैंसी और सोफिस्टिकेटेड वर्ड्स को यूज़ करके आपका जो राइटअप है उसको रेडी कर देगा। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए इस वेबसाइट के बारे में जानते हैं। गूगल पे आपको सबसे पहले सर्च करना है क्विलबोट। ठीक है, ये यहाँ पे आपके पास आ जाएगा क्विलबोट। इस तरह से आपको ये दिखाई देगा। यहाँ पर पहला ये जो कॉलम है ये पैराफ्रेजर है। ये क्या काम करता है कि आप, आप अपना जो भी राइटअप लिखेंगे ये उसकी लैंग्वेज को चेंज कर देगा और बहुत अच्छे अच्छे वर्ड्स उसमें डाल देगा। सेकंड आपके पास आ रहा है ग्रामर चेकर। ग्रामर चेकर में क्या करेगा आपका, जो भी अगर आप एज it is आपकी लैंग्वेज है बस उसी को रखना चाहते हैं, सिर्फ उसके अंदर ग्रामेटिकल एरर्स अगर कुछ आ रही है उनको रिमूव करना चाहते हैं तो ये है। प्लेगरिज्म चेकर में अगर आपका आपने जो चीज़ लिखी है वो कहीं और से तो कॉपी नहीं है वो है, लेकिन ये क्या है कि यहाँ पे देखिए अपग्रेड टू प्रीमियम है, तो इसके कुछ फैसिलिटीज़ जो है वो प्रीमियम वाले में अपग्रेड करेंगे हमें तभी मिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने अभी इसके दो ही फीचर यूज़ किए हैं, पैराफ्रेजर और ग्रामर चेकर, क्योंकि इनमें से मेरा काम हो जाता है। मुझे भी प्लेगरिज्म का इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं आ, मतलब उस उतना ज़्यादा यूज़ मेरा नहीं आया है। इसके अलावा AI detector, summariser, citation generator, ये सब रिसर्च में काम आने वाले टूल है। तो अभी अपन को रिसर्च के लिए तो नहीं बता रही हूँ मैं वाली वेबसाइट, क्योंकि मैं खुद अभी रिसर्च नहीं कर रही हूँ। सो हमारे पास सबसे पहले हम पैराफ्रेजर पे जाते हैं। ओके, सो पैराफ्रेजर पे मैं क्लिक कर रही हूँ, मैं आपको दोनों ही बताऊंगी। यहाँ पर आपको आपका टेक्स्ट जो है वो पेस्ट करना है, बट क्योंकि हमने इसका प्रीमियम अपग्रेड नहीं करवा रखा है इसलिए हमने हमें ये हंड्रेड वर्ड्स की लिमिट ही देता है। सिर्फ हंड्रेड वर्ड्स तक ही हम एक बार में इस पर पेस्ट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। अगर आपके पास मान लीजिए फाइव हंड्रेड वर्ड का कोई ऐसे ऐसे है तो आप हंड्रेड वर्ड्स का पहले यहाँ पर पेस्ट करके उसकी लैंग्वेज चेंज कर लीजिए, दोबारा फिर दूसरे हंड्रेड की कर लीजिए, तीसरी बार हंड्रेड की कर लीजिए। इस तरह से आप अपने सारे फाइव हंड्रेड वर्ड्स का जो ऐसे है या एप्लीकेशन है उसको, उसका राइटअप जो है उसको आप चेंज कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल चलिए मैं देखती हूँ एक बार। तो यहाँ पर मेरा एज you can see ये मेरे हस्बैंड का फेसबुक प्रोफाइल है और यहाँ पर उन्होंने मेरे लिए कुछ लिखा था।
ये something that's my lady love, her dream was to become assistant professor, but when she came to know that she has to choose between her exam and liver donation as both were in the same week, she sacrificed her dream to save my life. ऐसा करके उन्होंने कुछ लिखा है। मैंने अपने हस्बैंड को लीवर डोनेट किया था और उस लीवर डोनेशन के बाद में उन्होंने अपना जो भी है ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करने के लिए लिखा था। तो चलिए हम यहाँ पर ये वाला जो है उसको कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल प्लस सी, और यहाँ पे कंट्रोल प्लस सी कॉपी करने के बाद यहाँ पे अपन कंट्रोल प्लस we कर देते हैं। तो ये देखिए ये बोल रहा है आपके पास में 143 जो है वो वर्ड्स हो गए। तो 143 वर्ड्स ये हमें नहीं ले, लेना देगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा लास्ट लाइन पढ़िए, exam soon after having the biggest and most. Most के बाद में जो painful surgery of her life है वहाँ से वो क्या हो जा रहा है, बोल्ड हट जा रहा है। तो ये अपन को रिमूव करना है, यहाँ पे ये अपन को रिमूव करना है और इससे पहले कि अपन को सारी लाइन जो है वो रिमूव करनी कर देनी है। तो हंड्रेड वर्ड्स तक ही जो है ये। अब देखिए हम यहाँ पर अगर मैं इसको पैराफ्रेज करती हूँ, ये एक्चुअल था मेरा टेक्स्ट, पैराफ्रेज कर देती हूँ, देखना ये कितनी खूबसूरती से और कितना अच्छा ड्राफ्ट उसका कर देगा। अब आप अंतर दोनों में डिफरेंस पढ़ते हैं अपन दोनों में, है ना। फर्स्ट लाइन ये कह रही है लेफ्ट हैंड साइड में, that's my lady love, her dream was to become assistant professor, but when she came to know that she has to choose between her exam and liver donation as both were in the same week, she sacrificed her dream to save my life. Right hand side में क्या लिखते हैं, that is what I call my lady love, her goal was to become an assistant professor, but she gave up her dream to save my life when she realized that she had to choose between saving my life and passing her exam because they were scheduled for the same week. In addition, she left her 1.5 year old daughter who was being breastfed at home and accompanied me to Delhi. She gave up two important things that most females in our generation would ra- rarely do, even though she had no idea if she would if she would survive. When God observed her unselfishness, unselfish love, her exam was postponed for three to four months. Right? ये लेफ्ट हैंड साइड में देखते हैं, she sacrificed her dream to save my life. Not only this, she left her 1.5 year old daughter at home and left to Delhi with me. She never knew she would come back alive or not, but she sacrificed two of the major things which girls of this generation would hardly do. God saw her selfless love and her exam got postponed for three four months. आपको ज़्यादा फ़र्क चाहे ना लगा हो, बट मुझे इन दोनों साइड के जो टेक्स्ट हैं, जो दोनों साइड की जो राइटअप है उनमें काफ़ी डिफरेंस लग रहा है। इस वेबसाइट की खूबसूरती और है कि जहाँ जहाँ पर इन्होंने रेड कर रखा है वहाँ वहाँ पर आपको for example that is what I call, तो अगर अपन यहाँ पे करते हैं या फिर Because they या फिर अकम्पनीड अकम्पनीड पे मैं करती हूँ, एक बार क्लिक करती हूँ तो ये मुझे अकम्पनीड के बहुत सारे सिनोनिम्स दे देगा joined followed went accompanying drove came attendant तो जो आपको अच्छा लगे आप वो यूज़ कर सकते हैं। इवन दो की जगह देखो हम क्या यूज़ कर सकते हैं। इवन दो की जगह हम यूज़ कर सकते हैं considering that given that though regardless of whether knowing that चलो मैं एक बार कंसिडरिंग that करती हूँ इवन दो की जगह, ये कंसिडर तो यहाँ पे आ जाएगा कंसिडरिंग that ठीक है अनसेल्फिश की जगह बहुत सारे वर्ड आ जाएँगे selfless genuine generous noble sincere है ना? तो ये जेन्युइन कर देते हैं तो ये जेन्युइन आ जाएगा। इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि जितने भी रेड हाईलाइटेड जो वर्ड्स हैं, उनके सिनोनिम्स मौजूद हैं एक क्लिक पे और लेफ़्ट हैंड साइड में जो राइटअप था वो हस्बैंड की खुद की लैंग्वेज थी और राइट हैंड साइड में जो है वो क्विल बोर्ड के द्वारा क्विल बोर्ड ने की है। चलिए अब ग्रामर चेक करके अभी टेस्ट कर लेते हैं कि जो मेरे हस्बैंड ने लिखा है क्या उसमें कोई ग्रामर मिस्टेक थी या नहीं थी। सो कंट्रोल प्लस सी कर लेते हैं, ग्रामर चेकर में यहाँ लेफ़्ट हैंड साइड में जाते हैं। लेफ़्ट हैंड साइड में ये देख लीजिए, मैंने यहाँ लेफ़्ट हैंड साइड में आप सबसे लेफ़्ट साइड में कॉलम में देखिए कर्सर को पैराफ्रेजर के नीचे ग्रामर चेकर है। तो ग्रामर चेकर में हम पेस्ट कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारे पास कितनी एरर आ रही है। यस, देखो कितनी सारी एरर, रेड लाइन बता रहा है वो। फिफ्टीन ग्रामर सजेशन दे रखा है। आपको अगर सारी फिक्स करनी है तो आपको क्या करना है, एक्सेप्ट ऑल पे क्लिक कर देना है। एक्सेप्ट ऑल पे करते ही वो सारी रिमूव हो जाएगी। Accept all. Now all the grammatical errors are removed. अब कोई आ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ग्रामर वाइज में कोई इशू नहीं है। तो इस तरह से आप अपनी ग्रामर भी चेंज कर सकते हैं और अपना पैराफ्रेज भी कर सकते हैं। अब ये जिन बच्चों के काम में आएगा मैं बता देती हूँ आपको। कई कई बार कुछ असाइनमेंट्स दिए जाते हैं और वो असाइनमेंट्स जो है आप अपनी लैंग्वेज में, क्योंकि मैं मैंने लास्ट लेक्चर बनाया था वो इंग्लिश लैंग्वेज में बनाया था और मुझे अभी अच्छे से पता है कि विद इन अ मंथ या within two month you won't be able to learn English that fluently. तो इसलिए आप शुरुआत में क्विल बोर्ड को यूज़ कर सकते हैं। इससे बेनिफिट ये होगा कि आप अपनी लैंग्वेज में कुछ टेक्स्ट लिखिए, डेली की डेली रूटीन बनाइए कि चार लाइन कुछ भी लिखिए about your mother, about your father, about your sister, about your school, about your teachers, about your hobbies. चार लाइनें कुछ भी लिखिए अपनी लैंग्वेज के अंदर और फिर उसे क्विल बोर्ड के अंदर डालिए और फिर जो क्विल बोर्ड आपको उसकी लैंग्वेज चेंज करके देता है उस लैंग्वेज के अंदर जो वर्ड्स यूज़ किए हैं क्विल बोर्ड ने क्विल बोर्ड ने जो वर्ड्स यूज़ किए हैं उन वर्ड्स का आप हिंदी ट्रांसलेशन देखिए कि वो क्या है, राइट। और उन वर्ड्स को देखने के बाद आप उन वर्ड्स को यूज़ करते हुए नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट टाइम जब भी आप चार लाइन का राइटअप लिखें तो उस टाइम पे आप वो वर्ड्स यूज़ कीजिए जो क्विल बोट ने आपको सजेस्ट किए हैं, ना कि जो आपने ओरिजिनली यूज़ किए हैं। इस तरह से आप इंग्लिश लैंग्वेज सीख जाएँगे। तो ये जो टूल था आज का जो वेबसाइट था वो उसका स्पीकिंग से कोई लेना देना नहीं है, ये सिर्फ आपका राइटिंग पार्ट को स्ट्रॉन्ग करेगा, क्योंकि प्रीवियस क्लास में मैंने सिर्फ स्पीकिंग पे ध्यान दिया था, इस वाले क्लास में मैंने सिर्फ राइटिंग पे ध्यान दिया। ऐसे बहुत सारे एआई टूल्स हैं लेकिन मैंने अभी तक एक्सप्लोर नहीं किए हैं। मेरे ख्याल से जब तक हम किसी एक टूल से बहुत अच्छी तरह से अक्वेंटेड नहीं हो जाते, जब तक हम उसे पूरी अच्छे से यूज़ नहीं कर लेते, हमें दस जगह नहीं जाना चाहिए। Because we all know कि दो नाव पे सवार होने वाला व्यक्ति जो है वो दोनों ही दोनों से ही नहीं रह पाता, डूबता है। तो बेटर है कि आप एक चीज़ के लिए एक ही वेबसाइट के भरोसे रहिए। इसीलिए मैंने आपको गवर्नमेंट जॉब की जो वेबसाइट बताई थी, बहुत सारी वेबसाइट्स है बट मैंने नहीं बताई थी। मैंने सिर्फ आपको एक वेबसाइट बताई थी गवर्नमेंट जॉब के लिए, एक मैंने आपको बताई थी प्राइवेट जॉब के लिए, उसी तरह से मैंने आपको इंग्लिश स्पीकिंग के लिए भी एक बताया था और लैंग्वेज वो बुक्स डाउनलोड करने के लिए भी बहुत सारी वेबसाइट है, बट मैंने आपको लाइब्रेरी जेनेसिस बताया था। उसी तरह से आपकी ड्राफ्टिंग को, ड्राफ्टिंग का मतलब होता है इंग्लिश में लिखना, उसको इम्प्रूव करने के लिए ये क्विल बोट है। आप सिर्फ अभी तक जो बच्चे पढ़ देख रहे हैं ग्रेजुएशन में होंगे या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे होंगे, वो बच्चे सिर्फ क्विल बोट को यूज़ करिए, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप हंड्रेड हंड्रेड लाइन्स का स्लॉट ले लीजिए, अगर आपके पास फाइव हंड्रेड का ऐसे है तो आप हंड्रेड हंड्रेड करके इसमें लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। ग्रामर भी आप चेक इंस्टेंटली ये बता देगा कि इतनी ग्रामेटिकल एरर है और उनको एक साथ ही ठीक कर देगा। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप किसी से व्हाट्सएप पे बात करें, इसकी प्रैक्टिस कब होगी, नेक्स्ट टाइम व्हाट्सएप पे आप जब भी किसी से बात करें, कोई भी हो सकता है, अपने फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, आप हमेशा जो भी व्हाट्सएप पे अपने फ्रेंड्स को कुछ लिख रहे हैं वो एक सेंटेंस पहले क्विल बोट में डाल के देख लीजिए, वो आपकी ग्रामेटिकल एरर रिमूव कर देगा और उसको पैराफ्रेज कर लीजिए और बाद में आप अपने फ्रेंड्स को या टीचर्स को वो टेक्स्ट भेजिए। इससे आपका इंप्रेशन बहुत अच्छा बनेगा, बहुत अच्छा बनेगा, क्योंकि सामने वाला पर्सन ये सोचेगा कि अरे वाह, इनकी तो इंग्लिश बहुत अच्छी है। तो ड्राफ्टिंग से आपका फर्स्ट इंप्रेशन जो है वो बहुत अच्छा बनेगा। सेकंड इंप्रेशन आपका वन टू वन मीटिंग में बनता है, उसके लिए मैंने आपको बता दिया कि प्रैक्टिस आपको बहुत करनी पड़ेगी for speaking English, but writing वाले पार्ट के लिए you have this A I tool और इससे धीरे धीरे आप समझ जाएंगे। तो I hope ये आपका जो क्विल बोट है इसको और एक्सप्लोर कर सकते हैं आप। uh, मैंने दो फीचर यूज़ किए हैं आज तक इसके, ग्रामर चेकर और पैराफ्रेजिंग। इसलिए काफ़ी लोगों को लगता है, मेरे आसपास वालों लोगों को लगता है कि मेरी ड्राफ्टिंग बहुत अच्छी है, but it's not the thing, मेरी ड्राफ्टिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। मैं मेरी लैंग्वेज में ही कुछ कुछ लिख लेती हूँ और क्विल बोट को कह देती हूँ कि आप इसे अच्छे उसमें बना दीजिए। सो I hope ये आप वेबसाइट आपके लिए बेनिफिशियल हो। Thank you so much everyone, bye.